नमस्ते दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Madhuri Silai classes में। आज हम ब्लाउज नेक डिज़ाइन बनाना बताएंगे। देखिए, हमने ये बुकरम लिए, बुकरम के ऊपर हमने ये अस्तर बिछाया। अब हम ब्लाउज नेक डिज़ाइन इसके ऊपर बिछाएंगे उल्टी तरफ। ये देखिए, हमारा ये नेक उल्टा ही, ध्यान रखना है आपको, उल्टा ही बिछाना है। ये इसके ऊपर अच्छे से रख के चारों तरफ हम अब पिन लगा देंगे। परफेक्ट पिन लगा के हम हाथ सिलाई कर देंगे इस तरीके से। अब देखिए, हम इस परफेक्ट नेक के बरोबर हम cutting कर लेंगे। देखिए, हमारा नेक cutting हो गया। अब हम 1.5-1.5 इंच का निशान लगाएंगे। चारों तरफ से हम 1.5 इंच का निशान लगा लेंगे। ये हमारा निशान लग गया। अब हम इसको, आपको ध्यान रखना है नीचे से कपड़ा कट नहीं होना है, सिर्फ हमें बुकरम को ही कट करना है। ये देखिए, हम सिर्फ बुकरम को ही कट कर रहे हैं, नीचे वाला ना अस्तर कट होना चाहिए ना हमारा वो ब्लाउज का नेक कट होना चाहिए। बस ध्यान देना कि है ना, सिर्फ हमारी ये बुकरम कट हुए है। ये हमने काट लिए। ये देखिए, अब हम आधा आधा इंच जितना इसको अस्तर को भी कट कर लेंगे। ये आपको ये भी ध्यान रखना हमारा नीचे का जो नेक डिज़ाइन है वो ना कट होए। अब हम इसको पलट के ये ना आधा आधा इंच का निशान लगा के हम इस पे सिलाई करेंगे। अच्छे से निशान लगा के परफेक्ट तरीके से हमने ये देखिए सिलाई करके फिर हमने इस तरीके से ये लेस लगानी है।
ये देखिए हम 3 इंच की पट्टी ले गए, इसको हमने पहले से फोल्ड करके रखा है। फिर हमारा ये नेक डिज़ाइन ले गए, यहाँ से 8 इंच ले गए, इसको बीचों बीच इधर रख के पिन लगा के अच्छे से इस तरीके से अच्छे से पिन लगा के यहाँ चारों तरफ सिलाई कर देंगे। ये साइड से भी हम 8 इंच लेके यहाँ से भी पिन लगा के अब हम इसके ऊपर सिलाई कर देंगे। ये देखिए हमारे दोनों तरफ से सिलाई हो गई है। अब हम इसको परफेक्ट तरीके से इसको बीच में से ऐसे रख के यहाँ चौक का निशान लगाएंगे। अब हम यहाँ सुई धागे से छोटे छोटे हाथ से हाथ सिलाई करेंगे और इसको देखो इस तरीके से खींच के वापस ऐसे सुई से ऐसे सिलाई कर देंगे। देखिए हमारा ये डिज़ाइन बन गया है। अब हम इसके ऊपर कोई भी आप चाहो अपने पसंद का कोई भी फ्लावर लगा सकते हो, या कपड़े का बना हुआ, या कोई भी आप बटन या कुछ भी आप अपना जो आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हो। देखिए हमने फ्लावर लगाया। हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए।